डे चिल्ड्रेन अभी आपको आपकी भाषा माधुरी की पाठ्यपुस्तक निकालनी है। हमने इसके पहले वीडियो में मात्रा ज्ञान में ऐ की मात्रा पढ़ी थी। तो आज हम मात्रा ज्ञान में ओ की मात्रा पढ़ेंगे। तो देखो यहाँ पर दिए ओ की मात्रा हम कैसे देते हैं, एक स्टैंडिंग लाइन और उसके ऊपर एक टेढ़ी लाइन। अब ये देखो, ये है छोटा ओ। तो हम इसे छोटा ओ क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका उच्चारण धीमे स्वर में और कम समय के लिए किया जाता है। और देखो यह है इसकी मात्रा हम कैसे देते हैं, देखो एक स्टैंडिंग लाइन, मतलब अक्षर के राइट साइड में एक स्टैंडिंग लाइन देंगे और इसके ऊपर एक टेढ़ी लाइन। तो ये हो गई ओ की मात्रा। तो अभी देखो मैंने लिखा अक्षर क, क प्लस ओ तो हुआ को। च, च प्लस ओ तो हुआ चो। अभी देखो एक बात याद रखनी है, ग लिखा मैंने, ग को ओ की मात्रा दी तो हुआ गो। तो देखो जब भी आप ग, ग को मात्रा लगाते हैं तो ये जो लाइन होती है तो इसको ही आप उसके ऊपर दे देते हैं तो ये एक ही मात्रा हो जाती है, तो एक गलत होता है। तो इसलिए हमें पहले पूरा ग लिखना है, फिर बाद में उसके साइड राइट साइड में एक स्टैंडिंग लाइन, फिर उसके ऊपर एक टेढ़ी लाइन, तो ये होगा गो। तो देखो मात्रा ज्ञान ओ की मात्रा, को, चो, टो, तो, पो। तो देखो यहाँ पर चित्र दिए हैं और रेड कलर में ओ की मात्रा आपको दी है कि वो कैसे दी है, और कुछ अक्षर दिए हैं दूर दूर दिए हैं और उनको जोड़कर शब्द बनाया हुआ है। तो ता, तोता। अगला चित्र देखो अभी, मो र मोर, टो पी टोपी, ओ ख ली ओखली, ख र गो श खरगोश, टे ली फो न टेलीफोन। अभी देखो शब्द ज्ञान, ओ की मात्रा वाले शब्द। भोर, तो भोर मतलब क्या होता है? सुबह, सवेरा मतलब दिन निकलने का समय, उसे हम भोर कहते हैं। मोर, शोर। शोर तो आपको पता है कि बच्चे अगर क्लास में इकट्ठा हो, टीचर ना हो तो सब शोर मचाते हैं मतलब आवाज़ करते हैं। ढोल मतलब ड्रम। पोल। पोल मतलब क्या होता है कि किसी वस्तु आदि का वह जो भाग जो खाली होता है। तो देखो हम कभी कभी बॉटल लाते हैं दुकान से या मेडिसिन की बॉटल होती है, औषधि होती है तो पूरी भरी नहीं होती है, खाली होती है। तो जो खाली भाग होता है तो उसे हम पोल कहते हैं। तोल मतलब परिमाण, वज़न, वेट। मोती, पर्ल। गोपी, गोपाल, भोपाल। कोमल मतलब जो नरम है, मुलायम है, उसे हम कोमल कहते हैं और लड़की का भी नाम है। बोतल मतलब बॉटल। मोदक। मोदक तो आपको पता है कि हम गणपति बाबा को प्रसाद चढ़ाते हैं। कठोर मतलब जो बहुत सख्त होता है, कड़क होता है। कभी कभी देखो आप अपने पेरेंट्स की बात नहीं मानते तो आपके पेरेंट्स आपके साथ बहुत सख्त हो जाते हैं, कठोर बन जाते हैं। किशोर। पड़ोस मतलब नेबर्स। कोठरी मतलब एक छोटा कमरा होता है या अलमारी होती है, उसे हम कोठरी कहते हैं। टोकरी मतलब बास्केट या डलिया। लोमड़ी। पोटली। पोटली मतलब क्या होता है? छोटा पार्सल या बंडल। अनोखा मतलब अद्भुत या अपूर्व, निराला, उसे हम अनोखा कहते हैं। बेजोड़ मतलब लाजवाब, अनोखा। चक्रोड़। चक्रोड़ इसका मीनिंग नहीं है, सिर्फ आपको ओ की मात्रा पढ़ाने के लिए ये शब्द दिया है। दोपहर मतलब आफ्टरनून टाइम। खरगोश। टेलीफोन। अखरोट। अखरोट मतलब नट, वॉलनट जो सूखा में आता है उसमें अखरोट होते हैं, उसे हम अखरोट कहते हैं। दाल मोठ मतलब नमक और मिर्च मिलाकर जो दाल तली जाती है, मसूर की दाल या मूंग की दाल होती है, उसे हम दाल मोठ कहते हैं। योगासन मतलब आप जो एक्सरसाइज करते हैं सुबह उठकर हमें योगा करना चाहिए। कोलाहल मतलब शोर, हल्ला। अभी नेक्स्ट देखो, पढ़ो लिखो। देखो एक लड़का है और उसके माता पिता है तो उसको समझा रहे हैं कि तुम्हें पढ़ना लिखना चाहिए।
भोर भये जागो गोपाल, माखन मिश्री खाओ लाल, पढ़ो लिखो खेलो सुख पाओ, बढ़िया आदत सीखो सिखाओ। तो देखो उसके माता पिता उसको समझा रहे कि भोर भये जागो गोपाल, मतलब सुबह होते ही हमें जल्दी उठना चाहिए। तो अगर हम जल्दी उठे तो हमारी सेहत भी अच्छी होती है और हमारा दिन भी अच्छा जाता है। तो इसलिए अगर हमें जल्दी उठना है तो इसलिए रात को हमें जल्दी सोना चाहिए। माखन मिश्री खाओ लाल, मतलब जो बटर होता है, बटर में खड़ी साकर मिलाई जाती है तो उसे माखन कहते हैं, माखन मिश्री। तो हमें वो अपने बेटे को लाल मतलब अपने बेटे को बोल रहे कि तुम्हें ये खाना चाहिए। पढ़ो लिखो खेलो सुख पाओ। देखो हमें सिर्फ खेलना चाहिए क्या? नहीं, तो हमें पढ़ाई भी करनी चाहिए, पढ़ना चाहिए, लिखना चाहिए, तभी हम आगे चलकर कुछ अच्छा काम कर सकते हैं। अगर हमने पढ़ाई नहीं की तो हमें कुछ भी नहीं पता चलेगा और हमेशा हम दुख में ही रहेंगे। तो अगर हमने पढ़ाई की, अगर खेला, खेलने से भी हमारी सेहत अच्छी रहेगी, तो इसलिए हमें सुख मिलेगा, आनंद मिलेगा। बढ़िया आदत सीखो सिखाओ, मतलब जो भी अच्छी आदत है वो हमें सीखनी चाहिए। जो भी किसी से हमें सीखने के लिए मिले तो हम सीखनी चाहिए और दूसरों को भी सिखानी चाहिए। अगर कोई गलत काम करे तो हमें उसे बताना चाहिए कि ये बात गलत है, तुम ऐसा मत करो। अभी नेक्स्ट देखो वाक्य ज्ञान। मोहन उठ, शोर मत कर, कोयल की बोली सुनो, तोते को न पकड़ो, पोथी पढ़ो, शोर ना करो, घोड़ा पकड़ो, डोल भरो। डोल भरो मतलब बाल्टी या बास्केट बकेट होती है उसे हम भरनी चाहिए। कोट लाओ, फल तोलो मतलब उसका वजन करो, सच बोलो, भोजन करो, रोगी को समोसा मत दो। अभी देखो नेक्स्ट पेज, चित्र के नाम की छोटी मात्रा लगाए, मतलब आपको चित्र दिया है और उसके लिए हमें कौन सी मात्रा लगानी है वहां पर, ओ की मात्रा। तो देखो जिस अक्षर के आगे आपको जगह दिख रही है वहां पर उसी अक्षर को आपको ओ की मात्रा देनी है। तो देखो यहाँ पर है म, तो म को ओ की मात्रा दी मो र, मोर। यहाँ पर देखो त, त को ओ की मात्रा दी तो, त को आ की मात्रा दी ता, तोता। अभी देखो अगला चित्र है ढ, ढ को हम ओ की मात्रा देंगे ढो ल क, ढोलक। नेक्स्ट देखो यहाँ पर टोकरी का चित्र है, ट को ओ की मात्रा दी टो, क र को बड़ी की मात्रा दी री, टोकरी।
तो देखो यहाँ पर है लोमड़ी का चित्र। ल को हमने ओ की मात्रा दी, लो म ड़ी, लोमड़ी। अभी नेक्स्ट चित्र देखो, कौन सा त्योहार खेल रहे वो? होली का। ह को ओ की मात्रा दी हो, ल को बड़ी की मात्रा दी ली, होली। अभी नेक्स्ट देखो शब्द रचना। ह को ओ की मात्रा दी हो, ल को बड़ी की मात्रा दी ली, होली। ट को ओ की मात्रा दी टो, ल को बड़ी की मात्रा दी ली, टोली। ज को ओ की मात्रा दी जो, ड़ न को आ की मात्रा दी ना, जोड़ना। क को ओ की मात्रा दी को, य ल, कोयल। तो देखो अभी आपको आपके होमवर्क बुक में लिखना है, पर बाद में। ओ की मात्रा वाले शब्द। मोर, पोल, मोती, गोपी, कोमल, मोदक, टोकरी, भोपाल, गोपाल, शोर। अभी देखो क्वेश्चन नंबर वन, अक्षरों से शब्द बनाओ। तो देखो यहाँ पर अक्षर दूर दूर दिए और उनको जोड़कर हमें शब्द बनाना है। तो ता, तोता। मो र, मोर। टोपी, टोपी। ओ ख ली, ओखली। ख र गो श, खरगोश। टे ली फो न, टेलीफोन। तो देखो अभी हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, ओ की मात्रा लगाओ। तो जिस अक्षर के नीचे अंडरलाइन दी है तो उसी अक्षर को हमें ओ की मात्रा लगानी है। तो, तो देखो म को ओ की मात्रा लगाई, मो र, मोर। यहाँ पर देखो त के नीचे अंडरलाइन है, इसलिए हम त को ओ की मात्रा देंगे। तो त को आ की मात्रा दी, ता, तोता। ढ के नीचे अंडरलाइन इसलिए हम ढ को ओ की मात्रा देंगे, ढो ल क, ढोलक। ट के नीचे अंडरलाइन इसलिए हम ट को ओ की मात्रा देंगे, टो क र को बड़ी की मात्रा दी, री, टोकरी। देखो अभी ल के नीचे अंडरलाइन इसलिए हम ल को ओ की मात्रा देंगे, लो म और ड के नीचे डॉट है इसलिए हम इसका उच्चारण ड करेंगे और इसको बड़ी की मात्रा है ड़ी, लोमड़ी।
अभी देखो यहाँ पर ह के नीचे अंडरलाइन है, इसलिए हम ह को ओ की मात्रा देंगे। हो, ल को बड़ी की मात्रा दी, ली, होली। तो देखो अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? खाली जगह भरो। तो देखो ऐसे हरे डैश एक खेत, यहाँ पर आंसर क्या आएगा? ऐसे हरे भरे, ऐसे हरे भरे ये खेत। पैर पैर से डैश करे, तो पैर पैर से क्या करे? सैर। पैर पैर से सैर करे। रोगी को डैश मत दो, तो रोगी को क्या नहीं देना चाहिए? समोसा। रोगी को समोसा मत दो। देख झूमते डैश पेड़, कैसे पेड़? सारे पेड़। देख झूमते सारे पेड़। सदा सभी की डैश मनाए, तो हमें सदा सभी की क्या मनानी चाहिए? खैर। सदा सभी की खैर मनाए। कोयल की डैश सुनो, तो हमें कोयल की क्या सुननी है? बोली, वो कैसे गाती है? बोली, कोयल की बोली सुनो। भोर भये डैश गोपाल, मतलब सुबह होते गोपाल ने क्या करना चाहिए? जागना चाहिए, जागो। भोर भये जागो गोपाल।